आपने मुझे बुलाया है आओ बाबुलो जितना तुफान घर के बाहर है उसे कहीं बायानक तुफान मेरे पिल के अंदर उठा हुआ है तो इसमें मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ सिर्फ तुम ही वो शक्स हो जिसकी मदद से ये तुफान हमें शक लिए थम सकता है साहब मैं लोहार हूँ सीधी जोट करता हूँ और सीधी पात समझता हूँ आज से तक्रीबन साड़े साथ साल पहले एक ट्रेन एक्सिडेंट में हमसे हमारा बेटा बिचड़ गया था हाओ मेरे साथ बाबू यही वो कमरा है जिसमें पहली बार हमारे बेटे ने आखें खोली थी उस मासूम की हर चीज हमने बड़े प्यार से समाल कर रखी है सिर्फ सिर्फ मेरी पत्नी ममता को विश्वास है कि हमारा बेटा सिंदा है इसलिए हर सार भोस का चनम दिन मना थी है और उसके तोफों को सहेज कर संभाल कर रखी है लेकिन यह सब पुछ तुम मुझे क्यों बता रहा है क्योंकि बाबू मैं उस बच्चे का बाप हूं और ममता उसकी माँ जानना नहीं चाहते हैं कि वो बच्चा कौन है वो बच्चा यह है बाबू तुम्हे हमारा बेटा कैसे मिला आपका बेटा किस बेटे की बात कर रहे हैं आप बनने की कोशिश मत करो राजू हमारा बेटा है मैं जानकर अंजान नहीं पन रहा हूं साहब ममता की लोरी हुआ करती थी अवल तुम मेरे राजू से मुझे कोई अलग नहीं कर सकता मेरा बच्चा तीस किलो का है उसकी रगों में मेरा पसीना खून बनके दोड़ रहा है उसके जिसम में जो परकत आई है वो मेरे कमाई की है मेरे महलत की है मैं देखता हूं मेरा बच्चा मुझसे कौन अलग कर सकता है अब समझने और समझाने का वक्त गुजर चुका है ये लो ये सारी तॉलक ले लो और अपने लिए एक लोही की पैक्टरी कड़ी कर दो और ये लो ये लो ये चेक पर इसम ऐसी रखम लिखतो ताके तुम्हारे साथ पुष्टों तक गरीबी की हिम्मत नहों कि तुम्हारे दर्वाजे पे दस तक दे सके लेकिन लेकिन मुझे मेरा पेटा लोटा दू पेटा लोटा दू बापो कर बाप का सौदा करते हैं चलो हमने आपकी ये दौलत ले ली और अब हम आपकी ये दौलत वापस देते हैं सारी जिंदगी हम आपका गुलाम बनकर जिएंगे उसके बदले में हमें वह बच्चा वापस देदीजी अरे वह बच्चा तो दूर की बात है वह कमरे में जो पालना पड़ा हुआ है वह हमें देदीजी जिसके अंदर आपकी बतनी की ममता कूट-कूट के भरी हुई ह कि देशकोगे आप देशकोगे आप देशकोगे वह बच्चा तुझे मिला तो उसका चनम दाता नहीं है भाबू उसके माता पिता का अधिकार और राजू का भागे भी क्या तू चीन लेगा राजू उसका खून है तेरा नहीं